हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के अपडेट में हम बात करेंगे मिश्र धातु निगम लिमिटेड के द्वारा यहाँ पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें कि ऑल ओवर इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। चलिए इसका ऑफिशियल Notification पे चलते हैं, वहाँ से सारी डिटेल आपको बताते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका ऑफिशियल Notification पे हम आ चुके हैं। मिश्र धातु निगम लिमिटेड के द्वारा यहाँ पे जारी किया गया है, जो कि आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेज एक मिनी रत्ना कंपनी है। अब ये जो है आपका under the administrative control of ministry of defence के अंदर में आता है। तो इसमें जो आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिसशिप की यहाँ पे एक सौ अंठावन पदों पे वैकेंसी निकाली गई है। अब यहाँ पे देख लेते हैं किस ट्रेड में कितनी वैकेंसी निकाली गई है। तो यहाँ पे दिया कि फिटर ट्रेड में 50 वैकेंसी है, उसका इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो 48 है, मैकेनिस्ट की बात करें तो 20 वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। टर्नर में 20 है, वेल्डर में इसी तरह 20 वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। रिजर्वेशन आप देख सकते हैं किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पे 16 अक्टूबर 2020 लास्ट डेट इसका रखा गया है। डॉक्यूमेंट जो है आपका portal registration number is mandatory, यानी कि आप इसके ऑफिशियल जो पोर्टल होता है अप्रेंटिसशिप का, उस पर आपको सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा, वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, उसका डॉक्यूमेंट भी साथ में यहाँ पे सेंड करना होगा। इसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, तो किस तरह से अप्लाई करना है वो बाद में आपको बताने वाला हूँ वीडियो में। देख सकते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया प्रोसेस की अगर हम बात कर लेते हैं तो आईटीआई का जो आपका मार्क्स होगा परसेंटेज, उसी के आधार पर यहाँ पे आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसमें कि एज, क्वालिफिकेशन, कैटेगरी और आधार एंड मेडिकल फिटनेस आपका चेक किया जाएगा। तो बात करते हैं जनरल कंडीशन की, तो अगर आप किसी कैटेगरी से आते हैं तो गवर्नमेंट रूल के अनुसार एज में रिलैक्सेशन आपको मिल जाता है। बाकी अगर आप किसी और कैटेगरी से ओबीसी से जैसे आते हैं, अगर आपको बेनिफिट लेना है तो आपको उसका सर्टिफिकेट लगाना होगा। उसके बाद आगे यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट डेट जो है 16 अक्टूबर 2020 इसका रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे आगे देख लीजिए लिखा हुआ है कि कोई भी टीएडीए आपको नहीं दिया जाएगा जब आप यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर में भाग लेंगे। उस समय आपको खुद के खर्चे पर ये सारा चीज़ करना होगा, आपको जाना होगा खुद के खर्चे पे। नेसेसरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वेबसाइट पे मिलेगा, आगे का जितना भी अपडेट आएगा आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएगा। कैसे अप्लाई करना है तो सबसे पहले आपको W W dot apprenticeship India dot O R G पे जा करके रजिस्ट्रेशन करना होगा। I T I pass out candidate ही केवल अप्लाई इसमें कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि अगर आपने पहले कहीं से भी अप्रेंटिसशिप किया हुआ है तो यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे, या आप पहले से जॉब किए हैं यानी कि एक या एक साल से अधिक का एक्सपीरियंस है आपके पास, तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं अप्रेंटिसशिप में। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, उसको भी प्रिंट करके एप्लीकेशन ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है, उसमें सेंड करना होगा अटैच करके। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आगे का जितना भी जानकारी है यहाँ पे दिया गया है कि आपको किस तरह से फिल करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ से प्रिंट आउट निकाल लेना है अपने रजिस्ट्रेशन का। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको Offline Form दिया गया है, तो Offline Form पे चलेंगे, वहाँ से आपको बताएंगे किस तरह से फिल करना है। और उस Offline Form को आप फिल कर लेंगे और यहाँ दिए गए एड्रेस यहाँ पे दिया गया है, इस एड्रेस पे आपको सेंड कर देना है। तो इस एड्रेस को आपको ध्यान रखें और ध्यान रखें ये भी कि आपका 16 अक्टूबर 2020 कि शाम पाँच बजे से पहले वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए इस एड्रेस पे एप्लीकेशन फॉर्म आपका। उसके बाद यहाँ पे वैलिड ईमेल आईडी आपके पास होना चाहिए, मोबाइल नंबर भी वैलिड होना चाहिए इसमें अप्लाई करने से पहले। तो बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर कोई जानकारी आपको एक्स्ट्रा लेनी है तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बात करते हैं आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस apprenticeship India dot O R G के पोर्टल पे आना है। अगर आप पहले से रजिस्टर्ड हैं तो आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है, और अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आपको क्या करना है, रजिस्ट्री पर आना है, कैंडिडेट वाले सेक्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से आपका कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन कर लेना है। यहाँ से आपको नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और उसको प्रिंट भी कर लेना है यहाँ से, क्योंकि ऑफलाइन एप्लीकेशन में आपको अप्लाई करना होगा। उसके बाद यहाँ से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद आपको Offline Form का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहाँ पे जाकर के आपको क्या करना है, इसका प्रिंट निकालना है। इसको अप्लाई यहाँ पे करने से पहले इसको फिल कर देना है। यहाँ पे अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, उसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आपने अप्रेंटिसशिप ओ आर जी इंडिया पे जो आपने रजिस्ट्रेशन किया वहाँ का आप रजिस्ट्रेशन नंबर, ट्रेड किस ट्रेड से है आप, उसके बाद यहाँ पे नेम अपना लिखना है कैपिटल लेटर्स में, father's name, mother's name, email ID, उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, डिजेबिलिटी अगर आप हैं तो यहाँ पे यस या नो लिखेंगे, उसके बाद परमानेंट एड्रेस, उसके बाद present address, date of birth, उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी अपना चुन लेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना नेम ऑफ the course यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपका टेंथ है, आईटीआई है, कोई अदर डिग्री है तो यहाँ पे दे सकते हैं कि किस कॉलेज से आपने किया है, ईयर ऑफ पासिंग आपका क्या है, मैक्सिमम मार्क्स क्या है, मार्क्स आपने कितने ऑब्टेन किए हैं, परसेंटेज मार्क्स क्या है, इस कॉलम में आपको सारा चीज़ फिल कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे डिक्लेरेशन है, उसके बाद इनक्लोजर यानी कि इसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको भेजने यहाँ पे दिया है कि जो आपका apprenticeship O R G dot India जो वेबसाइट है उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, उसका कॉपी आपको निकालना है, जेरोक्स कॉपी, और इसमें अटैच करके सेंड करना होगा। साथ में एसएससी मार्कशीट यानी टेंथ का मार्कशीट, एनसीवीटी सर्टिफिकेट या आईटीआई मार्कशीट, आधार कार्ड, पांच पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपको सेंड करने होंगे साथ में। उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर अपना करना है, डेट यहाँ पे लिखना है और इसको सेंड कर देना है ऑफलाइन वे में। तो दोस्तों आपको एड्रेस पहले ही पता है कि किस एड्रेस पे इसको सेंड करना है, तो यहाँ पे एड्रेस आप एक बार फिर से देख सकते हैं। तो नोटिफिकेशन को अप्लाई करने से पहले अच्छे से पढ़ लीजिएगा, तभी अप्लाई कीजिएगा। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, नया है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching this video.